पाकिस्तान से अंजू का एक और वीडियो सामने आया है जिसमें तीन लोग दिखाई दे रहे हैं और इसके साथ ही एक तीसरा आदमी भी इस वीडियो में दिखाई दे रहा है पाकिस्तान से अंजू के कई वीडियो इसके पहले भी सामने आ चुके हैं लेकिन ये बिलकुल न कि अंजू के निकाह के बाद का ये वीडियो है पाकिस्तान में अब तक जितने भी बयान दिये हैं उस सवालों के घेरे में आ चुके हैं शुरुवात पे अंजू ने जिसे अपना दोस्त बताया उससे अब निकाह करने के खबर सामने आ रही है अंजू ने भारत में रहते ने भी कब अपलाई किया वीजा के लिए अंजू ने कितनी बार दिल्ली के पाकिस्तान हाई कमिशन के चक्कर काटे ये भी बड़ा सवाल है और अब इन सभी सवालों का जवाब ढूढने की कोशिश की जा रही है लेकिन अब तक तो इनका जवाब किसी के पास नहीं है अंजू की प्रेम कहानी में 420 एंगर प्यार में अंजू दीवानी साजिश के कहानी हिंदुस्तान से पाकिस्तान तक अंजू सोशल मीडिया पर ट्रेंड कर रही है पाकिस्तान से अंजू का एक-एक वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है इसके साथ ही अंजू के कई जूट भी सामने आ रहे है अंजू के परिवार और उसके जानने वालों का दावा है कि अंजू हिंदुस्तान से पाकिस्तान पहुंचने के लिए ऐसी कई बाते कहीं चेहरों को कपड़ों से ढख कर हाथ में ब्लू बैक लिए अंजू अपने घर से 20 जुलाई को निकली जब अंजू के पती अर्विंद ने पूछा कि कहा जा रही हो जवाब मिला ये अंजू का पहला जूट था अंजू जैपूर नहीं बलकि दिल्ली जा रही थी अर्विंद का दूसरा सवाल था जैपूर में क्या काम है जवाब मिला सहेली से मिलना है ये भी जूट था क्योंकि जैपूर में उसकी कोई सहेली नहीं थी पती को जैपूर में सहेली से मिलने की बात कहकर अन्जूद दिल्ली से निकले क्या आपको ये खबर मीडिया के थ्रू मिली है या अन्जू ने आपको फोन किया था उसके भावी पे वड़सप पे तो बोली कि जी फोन आ रहा है बात कर लो तो उसका पती अर्विंद यही कह रहा है कि मेरी पत्नी मुझे जूट बोलकर भिवाडी से पाकिस्तान पहुंच गई 22 जूलाई तक उसकी पत्नी वाटसेप पर बात करती रही लेकिन उसे भनक तक नहीं लगने थी कि वो कहां है अन्जू पाकिस्तान पहुंच चुकी थी